कर्नाटक के बेंगलुरु में दो दिन पहले हुई पत्रकार गौरी लंकेश की हत्या के बाद अब बिहार में पत्रकार पंकज मिश्रा पर हमले का मामला सामने आया है। जानकारी के मुताबिक अरवल में राष्ट्रीय सहारा समाचार पत्र में काम करने वाले पत्रकार पंकज मिश्रा पर दो बाइक सवारों ने हमला कर दिया। वहीं उनके पास से एक लाख रुपए भी लूट लिए। अरवल के एसपी के मुताबिक पंकज पर गोली चलाने वाले एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि दूसरा फरार है। गिरफ्तार किए गए आरोपी पीड़ित के चचेरे भाई हैं। पूछताछ के दौरान आरोपी ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है। दोनों ही आरोपी स्थानीय निवासी हैं और कुर्था विधानसभा सीट से जेडीयू विधायक सत्यदेव सिंह के करीबी हैं। फिलहाल पत्रकार पंकज मिश्रा को पीएमसीएच Patna रेफर कर दिया गया है, जहां उनका इलाज चल रहा है। Punjab Kesari Tv के लिए Jahanabad से मुकेश कुमार की रिपोर्ट।